नमस्कार दोस्तों सकसे सब में आप सब का स्वागत है मेरा नाम केशब आज अपनी वीडियो में मैं आप लोगों को एक डियाई सॉल्फ करूं करके बताऊंगों कैसे इस डियाई को सॉल्फ करते हैं और यह डियाई जो है इस बियाई प्यो लास्ट यह 2018 में आयवा एक प्र में देखते है कि कम से कम समय में कैसे अप्रोच लिकिसको क्या सरक कर जा सक है तो चली देखते हैं सबसे पहले इंस्स्त्रक्शन पढ़ गिप्र लिएया है नंबर पेंस फोल्ड कितने हुए वो बताया गया ठीक है तो मंडे को 25 फॉल्ड हुआ तुजडे को 75 वेद्स टेपो 30 थर्जडे को 45 और फ्राइडे को 50 पेंस फॉल्ड हुए यह नम्मर पेंस फॉल्ड कितने हुए यह बता दिया गया तो अब कुशन पड़ते पहला कुशन क्या हम तोटल पेंस वों टुजडे रेशयर बेटेंबी टूटल टिफॉल्ड टॉड इफॉल्ड तोटल पेंस होगा तो पूछा जा रहा है तो अर्वह कौन से दिन को म्ण्धू तो टुजडे को किफॉल्ड हूँ गोग्वरा अगर हम बोले कि सब कर देटो टूटल पेंस वह वह defective है तो कितने non defective होंगे 8 होंगे ठीक है तो यहीं 8 हमें पूछा जा रहा है आठ कितने होंगे तो इसको equivalent ratio से हम लोग solve करेंगे 15 बोह सकते है total number of pain कितने sold हो है twist देखो तो देखेगा तो यहाँ पे 75 है तो हम कहा सकते 15 is equivalent to 75 यह तो बहुत सकते हम लोग तो हम से क्या पूछ रहा है defective pens non defective pens कितने है तो 8 है ठीक है तो 8 कि किसके equivalent होंगे हम यहीं पूछा जा रहा है तो 75 into लगा दिए ratio से 8 upon 15 15 5 is equals to 8 into 5 40 तो हमारा answer क्या होगा 40 तो option number A तो total number of non defective pens कितने सुल्ड में Tuesday को तो 40 हुए है चलिए हम next question पर देखते है दूसरा question हमारा total number of pens on Saturday is 40% more than total number of pens on Wednesday ठीक है तो अगर हम बोले कि Wednesday को 100% pens sold हो रहा है तो Saturday को कितना pens sold हो रहा है 40% more मतलब 140 परसेंट यह बोला जा रहा है फाइंडे टोटल number of pens sold on Friday and Saturday और Friday और Saturday को कितना pens तो वेनेज़ डेको कितना pens sold हुआ है वेनेज़ डेको 30 परसेंट जो है वो किसके equivalent है 30 के टोटल number of pens कितना सुल्ड हो है वेनेज़ गों 30 तो 140 जो कि total number of pens sold है किस दिनका सैटरडे का तो 140 किसके equivalent हुआ 30 इंटू 140 डिवाइद बाई 100 तो यह दो 0 हो जाए वो cancelled हो जाएंगे 40 इंटू 3 42 तोटल number of pens sold on Saturday कितना 42 अब लेकिन पूछ किया रहा है find a number of pens sold on Friday and Saturday तो Friday को पिन बेचा गिया है Friday को 50 पिन बेचा गिया तो 50 प्लस 42 कितना हो जाएंगे 92 ठीक है 50 प्लस 42 तो जाएगा 92 तो टूटल number of pens कितना होगे 92 तो option नमबर ए है हमारा answer चलिए आप next question देखते हैं देखर है कितना easy question है यह सब यह सब आपको बस अपना speed maintain करना और accuracy maintain करना है find a difference between the total number of pens sold on Monday and Tuesday together तो Monday और Tuesday together कितना पिन बेचा गिया है यहां पर पूछा जाएगा difference between the total number of pens sold on Monday and Tuesday together to the total number of pens sold on Thursday and Friday तो Monday plus Tuesday ठीक है कितने पिन बेचे गया है minus Thursday plus Friday यह दोन्हों का difference निकलने आपले हां में तो Monday और Tuesday को कितना पिन बेचा गया है लगा है 25 Most 75 टो 25 plus 75, 100 हो जाएगा है the minus Thursday Friday गो कितना बेचा गिया तो Thursday को 45 पिन बेचा गिया है और Friday को 50 पिन बेचा गिया तो दोनों का तो तो नेक्ट को संब्सक्राइब कर देखते हैं किसे नमर फॉर टूटल नमबर पेन सोल्ड आप टूटल नमबर ऑप परसेंट अगर बोलते कि हंडेट परसेंट पेंट बेचा गया है तो कितना पिन बेचा गया है 125 सेहलिब परकेज़्र का लभरा ही ह forma अटाते हैं बोलते हैं कि अगर मानबद ये संद्रंद को 100 बेचा गिया है तो तो सन्डे को कितना बचा गिया है एकสव पच्चीस बैचा गया सबंद सकते हुआ कि हैraf ब्लुक्ष्ट जेखते। Τoure सब्सक्राइबुक्रिया भी कुर्षाइबुक्रेश थे प्लू ही데ष्ट कुर्ष्ट कुर्ष्ट कै sinister अ आप जियर नुम्हेंच बहुत को सब्सक्राइबुक्र नि है ठीक है तो blue print कितना 20% 20% को ऐर हम fraction में convert करें तो दोस्तों कितना होता है यह blue है ठीक है तो blue out of 45 थो ऑफ्टिफाइड का है out of the remaining आप बोलत रहा है कि remaining में से 45 में से 9 सब्स्ट्राइट करें तो कितना 36 तो 36 में से बोला जा रहा है कि 25 परसेंट जो है वो रेड है तो रेड इंक कितना है ओट अफ 36 इंटू अब 25 परसेंट को फ्रेक्शन में कनवर्ट किजिए यह सब आपको याद होना चाहिए कि अब since this paper iOS response right in the mak ट्रेट कितना होता है तो 36 इंटू वण बशाण फरs अगें लागे नहीं आएगा ठिक है तो रेड इंक का पेन का पेन है फांड टॉटल नंबर ओवबलू और प्लैक इंक सं विल्यू आप बिल्लैक इसका और इसका सम पूछा जा रहा है तो 27 प्लस 9 कितना हो जाएगा 36 तो 36 हो जाएगा फाइंड टोटल नमबर फाइंड टोटल ब्लू और इंक पिंग सोल्ड ऑन थर्स्टे तो 36 एंसर हो जाएगा हमारा आपका प्रिलेंप्स हंडड परसेंट शीवर है के क्लियर होगा ही और अगर कोई प्रॉब्लम होगा दोस्तों तो मैं हूँ हेल्प करने के लिए कोई भी कुश्च्छन आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मैं जल्दी से जल्दी उनका रिप्लाइग करूंगा दोस्तों झाल झाल